साथियों, आज पूरी दुनिया में नागरिकों के अधिकार के लिए, उनके ससक्तिकार के लिए टेक्नोलोजी एक इंपोर्टन टूल बन चुकी है। हमारी जूडिसल सिस्टिम में भी टेक्नोलोजी के संभावनाओं से आप सब परिचित है। हमारे ओनरे जूडिसल सिस्टिम में टेक्नोलोजी के संभावनाओं को डिजिटल इंडिया मिशन का एक जरूरी हिस्सा मानती है। उधार के तौर पर इकॉर्ट्स प्रोजेक्ट को आज मिशन मोर में इंप्लिमेंट किया जा रहा है। सुप्रिम कोट इकमिटी के मारदर्शन में जूडिसल सिस्टिम में टेक्नोलोजी इंटिग्रेशन और डिजिटाइजेशन का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। मैं यहां उपस्तित सभी मुख्यमंत्रियों और हाई कोट के सभी चीप जस्तित से भी आगरे करूँगा कि इस अभ्यान को विश्यस महत्वदें इसे आगे बढ़ाए। डिजिटल इनिया के साथ जोड़ी शरी का यह इंटिग्रेशन आज देश के सामान निमानवी क्या प्रिक्षा भी बन गई है। आप देखिए आज कुछ साल पहले डिजिटल ट्रांजिक्शन को हमारे देश के लिए असंभव माना जाता था। लोगों को रखता है, लोग शक करते हैं, अरे यह हमारे देश में कैसे हो सकता है। और यह भी सोचा जाता है, इसका स्कोप केवल शहरों तक ही सिमित रह सकता है, उससे आगे बढ़ नहीं सकता है। लेकिन आज छोटे कश्बव और यहां तक गावों में भी डिजिटल ट्रांजिक्शन आम बात होने लगी है। यह पूरे विश्व में, पिछले साथ जितने डिजिटल ट्रांजिक्शन हुए, उसमें से 40% डिजिटल ट्रांजिक्शन भारत में हुए है। सरकार से जुड़ी वो सेवाएं, जिन के लिए पहले नागरिकों को महिनों आफिसे के चक्कर काटने पड़ते थे, वो अब मुबाइल पर अवेलिबल हो रही है। ऐसे में स्वाभाविक है, जिस नागरिकों सेवाएं और सुविधाएं ओनलाइन उपलत हो रही हैं, वो न्यायक के अधिकार को लेकर भी वैसे ही अपेशाएं करेगा। साथियों, आज जब हम टेकनलोजी और फिचरिस्टिक अप्रोच की बात कर रहे हैं, तो इसका एक इम्पोर्टन एस्पेक्ट टेक्ट फ्रेंड्ली हीमन डिसोर्सिज भी हैं। टेकनलोजी आज युवाओं के जीवन का स्वाभा भी घिस्सा है। यह हमें सुनिश्चित करना है कि युवाओं की एक्सपर्टाइज, उनकी प्रफेशनल स्टेंड्ड कैसे बने हैं। आज कल कई देशों में लोग उनिवर्सिटीज बहनें। ब्लॉक चेंज, एलेक्ट्रोनिक डिस्क्योरी, साइबर सिकूरिटी, रॉबोटिट्स, आर्टिफिशल इंट्रिजिजन्स और बावे अथिक जैसे विशे पढ़ाएं जा रहे हैं। हमारे देश में भी लीगल एजुकेशन इन इंटरेस्टिल स्टांडर्ट के मताबिक हो, यह हम सब की जिम्मेदारी है। इसके लिए हमें मिलकर प्रयास करने होंगे।